So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत सारे हिप हॉप के अपडेट्स मिलने वाला है, तो वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखना। तो पहले ही हम लोग बात कर लेंगे emiway Bantai के बारे में। तो भाई से किसी ने पूछा था सर एल्बम कब आएगी, तो emiway भाई जवाब देते हुए लिखे थे कब डालू। तो देखते हैं एल्बम हम लोगों को कब तक देखने को मिल जाता है। तो अभी हम लोग बात करेंगे krsna के बारे में। तो भाई का जो ट्रैक आया था ब्लोइंग अप, वो ट्रैक यूट्यूब पे अभी भी ट्रेंड कर रहा है। उसी को स्टोरी पे डालते हुए लिखे थे स्टिल ट्रेंडिंग लेट्स गो। तो अभी हम लोग बात करेंगे दानाफ के बारे में। तो भाई का एक नया ट्रैक आने वाला है जिसका नाम है नहीं पता, जो कि हम लोगों को आज चार बजे देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे लोका के बारे में। तो लोका भाई का कल एक ट्रैक आया है जिसका नाम है गरम है। तो ट्रैक आने के बाद काफी सारे लोग बता रहे हैं कि ये ट्रैक मम्बल है। तो उसी मैटर पे लोका भाई लिखे थे, पहले तो मैंने कुछ मम्बल नहीं किया है, Google mumble, no point explaining, I will get to the point, you can check my songs भीगी याद है, oh you know the vibes, and secondly every song I write is different and new vibe. तुम लोग ने ऑटो ट्यून शायद अभी समझा है, me and my homies been doing that shit since our first song. और उसके बाद लिखे my first song on YouTube is Gully Boy which I did already three years ago, उसमें ऑलरेडी ऑटो ट्यून मम्बल किया, दैट इज एक्सपेरिमेंट। अभी तुम लोग ये मत बोलना कि ऑटो ट्यून या मम्बल मैं लाया, क्योंकि वो बहुत पहले से यूज हो रहा है इंटरनेशनली। तो लोका भाई का ये जो स्टोरी है इसके बारे में आप लोगों का क्या ख्याल है comment में जरूर बताना। तो अभी हम लोग बात करेंगे mc stan के बारे में। तो जो सीधे मौत का ऑनकोर है वो एक स्टोरी डाले थे, आप लोग देख सकते हो, जिसपे लिखा था Nunchaku and Mirchi got featured in Podium Spotify playlist with other international artist. और मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि don yg mc stan के खिलाफ एफआईआर दर्ज किया है। तो उसी मैटर पे येड़ा अन्ना एक स्टोरी डालते हुए लिखे राखी सावंत इस गेम का। और उसके बाद आप लोग जानते हो mc stan का अकाउंट पे जितने भी पुराने पोस्ट थे वो सारे डिलीट कर दिया था mc stan ने। तो अभी आप लोग देख सकते हो वो सारे पोस्ट लौट आया है फिर से। और एक बहुत पुराना फोटो स्टोरी पे डालते हुए लिखे थे back to the basics, I know they gonna hate it, got tired of waiting, dash being patient. और जिसके बाद ये स्टोरी डिलीट भी कर दिया है mc stan ने। तो आप लोग जानते हो mc stan पहले मम्बल रैप नहीं करते थे और फिलहाल अभी mc stan mumble rap करते हैं। और ये जो नया एल्बम आया है इसके बाद काफी सारे लोग mc stan को क्रिटिसाइज कर रहा है। तो इस स्टोरी का मतलब ये भी हो सकता है शायद से mc stan पुराने वाले mc stan पे लौट जाए, जिधर वो मम्बल रैप नहीं करते थे, यानी मम्बल रैप छोड़कर पुराने वाले वाइब पे लौट आ सकते हैं। तो आप लोगों को क्या लगता है स्टोरी देखकर ऐसा कुछ होने वाला है कि नहीं, comment में जरूर बताना। और अगर इससे रिलेटेड कोई अपडेट्स आता है तो मैं आप लोगों को जल्दी बता दूंगा। और आप लोगों को बता दूं फरदीन करके एक आर्टिस्ट है जो कि मुंबई साइड का रैपर है और जिसका कल बाइक एक्सीडेंट पे मौत हो गया है। और जिसको शेयर करते हुए emiway Bantai भाई लिखे थे please it's a request when you travelling make sure your safety come first, accidents are called accidents because they happen suddenly and we can't predict it. गाड़ी संभल के चलाओ पब्लिक और हेलमेट पहनो, जो ड्राइव करे वो भी और जो पीछे बैठे वो भी। Fardeen gone too soon brother, may your soul rest in peace. तो रेस्ट इन पीस फरदीन भाई। और आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि बाइक चलाते समय प्लीज हेलमेट पहना करें और कार चलाते वक्त सीट बेल्ट जरूर पहन ले। तो बस अभी के लिए तो इतना ही, मिलता आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.